पूरे योक्रेन में अंधेरा चा जाएगा कूचा कूचा गली गली अंधकार का सामराज्य होगा शेहर दर शेहर सूरज की रोश्णी के लोटते ही घुप काली रात में गुम हो जाएगा खेरसोन, खारखेर, डॉन बास, कीव, मार्यो पुल सारे के सारे इलाकों में रात कयामत बन कर उतरेगी सर्दी का मौसम भी बहुत दूर नहीं है और तब योकरेन की जनता ठंड में कप कपी की मौत मरे की इतना धमाका होगा कि योकरेन का एक भी ऊर्जा उत्पादन सन्यन्त नहीं बचेगा योकरेन के खिलाब पुतिन का ब्लैक आउट प्लैन अब आक्शन में है तस्वीरें देखिए जन्दकी बचाने की ये आखिरी जंग है स्ट्रेचर पर पड़ा व्यक्ति अंतिम सांसें गिन रहा है कुछ दिनों में ऐसे ही पूरा योकरेन विजली के लिए थर्पेगा इसकी तस्दीक करता है रूस का योकरेन पर हुआ सबसे ताजा हमला इस हमले में सत्रा लोगों की मौत की खबरें पश्चिमी मीडिया में छपी है कॉन्स्टियान की निवकाप पूर्वी योकरेन में पड़ता है यहां के वाजार पर रूस का हत्यार गिरा है तस्वीर नमबर एक, तस्वीर नमबर दो, तस्वीर नमबर थी आपकी स्क्रीन पर जिस दबाही की तस्वीरें तैर रही है उसके पीछे की कहानी रूख कपा देने वाली है आप सुनेंगे तो आपको यकीन करना मुश्किल होगा कि पुतिन ने आखिरकार योकरेन के पूर्विनाश्च वाला फैसला ले ही लिया है वो फैसला क्या है? जिसे पुतिन ने लेनी से पहले बहुत सोचा विचारा होगा अपने कमांडरों के साथ बैठक जरूर की होगी अंतराश्य विरादरी के बारे में जरूर सोचा होगा क्योंकि पुतिन का ओर्जा संयंत्रों को दबाह करने के फैसले का सर सीधा योक्रेन की आम जनता पर होगा वो जनता तो जैलैंस्की की जिर्द और पुतिन के आक्रमन के बीट शलनी हो रही है जक्नी हो रही है योक्रेन के किसी रिहाशी इलाके पर ये हाल के दिनों में रूस का सबसे बड़ा हमला है रूस योक्रेन के किसी रिहाइशी इलाके पर सीधा हमला करने से इंकार करता है लेकिन ये तज़्वीरे रूस के इस दावी को जुठला रही है कि रूस का टार्गेट योक्रेन का आम आत्मी नहीं बन रहा बहुत विचलित कर देने वाली तज़्वीरे आई है रूस के इस समले में कारों के साथ लोग भी जल गए पूरा इलाखा एक पल में खाको गया धू धू कर जलते आशी आने का वीडियो आपके स्क्रीन पर है सेना के जवान और फायरफाइटर्स जूज रहे जिन्दगी को बचाने के लिए लेकिन कहां कहां बचाएंगे मोर्चा यहां भी खुला है और उस मोर्चे पर लड़ने की तयारी भी की जा रही है जो नवंबर देसंबर के महीनों में कहर बनकर तूट सकता है शर्मन मेड गेपार्ड फ्लाक गन की आजमाईश चल रही है बैटल टैंग पर योग्रेम के सैनिकों ने इसे तैनाद कर दिया है जबरदस्ट फाइरिंग की प्रैक्टिस होने वाली है प्रत्य गेपार्ड रेडार की रेंज है 12 किलोमीटर इस कारण से ये रेडार बहुत बड़े एरिया को कवर नहीं कर पाता इसी कैप को भरने के लिए इस बैटल टैंग पर अमेरिका मेट N2 लगाया जा रहा है सवार अबकी बार योग्रेम को अंधेरे में डूबने से बचाना है पहले इस हथियार को पूरी तसल्ली के साथ देखिए इसकी बाद बताएंगे कि योग्रेम के उर्जा संयंत्रों को रूस से बचाने के लिए मैदान में उतरने वाले कमांडर में क्या कहा दुश्मन को रोकने में सक्षम माना जाने वाला अमेरिका से आया पैट्रियाट डिफरंस सिस्टम भी लगाया जाएगा पिछली सर्दियों में रूस ने योग्रेम के आधे उर्जा प्लांटों पर हमले कर उन्हें नुकसान पहुंचाया इस साल सर्दियां आते ही योपरें में इससे बचने की तगड़ी तैयारी शुरू कर दी है पूरे लाव लशकर के साथ योफेन को रूस के हमले से बचाने के लिए सेना उतर गई है पूरे लावनिंग में अब इंशिमे कुलिमेत में विरबनेश्ट्वा रजयान्स्कों स्यूज अब इननाजेमन बंदूग चलेगी तब मैदान में क्या होगा ये अभी से कह पाना और समझ पाना मुश्किल है लेकिन योक्रेन के कमांडरों के भविश्य के प्रती सोच देखिए और उनकी तैयारी देखिए जो लोग ये कह रहे हैं कि योक्रेन अब पुतिन के सामने ज्यादा दिनों दख नहीं टिक पाएगा उनकी सर्दी की तैयारी कैसे है? सुने Ми розуміємо, що є кінжали, є інші більш потужні ракети, тож для них ми використовуємо ті системи, про які ви щойно говорили. Це «Петріот», це «Насемс». Що стосується зенітно-артилерійської установки «Гепард», ця установка використовує артилерійське зброєння. Тобто, це звичайна артилерійські снаряди, гармата є автоматична, тож वार्टिस їх, вона звісно, дешевше. 2022 की सर्दियों में, रूस ने योक्रेन के करीब-करीब सारे संयंत्रों को टार्गेट किया. यहां तक की जब पुरेजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट को भी निशाना बनाया. इसके मूल में ये कारण है कि पुतिन की नीथी है कि योक्रेन के सारे एकॉनमी के जणे काड़ दी जाएं. इसके लिए योक्रेन जमीन पर उतर चुका है. जर्मन में इन बन्दूकों को रण नीथी के तहत तयार किया गया है. रूस में योक्रेन के पावर प्लांटों को टारकेट करने के लिए एरानवाले शाहिद ड्रॉनों का इस्तेमाल किया था. योक्रेन के सीने के सामने ये सीन ब्लपू साफ है. लेहाजा 90,000 के ग्रून को मारने के लिए योखरेन ने जर्मनी से एक डॉलर वाली बंदूख मंगवाई बिचले साल नवंबर में योखरेन के एक करोड लोग अंधेरे में जीने को विवश्ट थे क्योंकि बुतिन लगातार योखरेन के पावर प्लांटों को टार्गेट कर रहे थे खबर आई थी कि बिजली उत्पादक खपक की जरूरतों के केवल तीन चौथाई को कवर करने में सक्षम थी रिपोर्ट के मुताबिक लोगों को केवल चार से पाँच घंटे ही बिजली सप्लाई मिली थी अनकि सर्दियों में बिजली की मांग गर्मी की तुलना में अधिक होती है लोग अधिक संख्या में लाइट जलाते हैं और हीटर का उप्योग करते हैं लेकिन पिछली सर्दियों का संकट इसलिए नहीं आया क्योंकि मौसम बदल गया पोतिन ने योक्रेन के पावर प्लांटों का दम झोट दिया खेरसोन, लोहांस, की, ली, मारियो पुल से लेकर जप्योच्ट बिर्विया किन योक्रेन पावर प्लांट तक पर हमले किये मगसत विलकुल क्लिया कि योक्रेन की एकॉनमी की कमर थोड़ दी जाए जपरेज्या परमानु संयंत्र योरोप का सबसे बड़ा परमानु संयंत्र है इस संयंत्र से योक्रेन की आधी बिजली की समस्य अहल होती है लेकिन अब इस संयंत्र से योक्रेन को सीमित सप्लाई मिलती है जिसे रूस जब भी चाहे बंद कर दे और पुतिन को ये करने में बहुत सोचने समझने की जरूरत भी नहीं है रूस आने वाली सर्दियों से पहले अनाज डील तोड़ कर ये मैसेज लाउड एंड क्लियर दे चुका है कि वो योक्रेन को बक्षने वाला नहीं है अनाज की इंटरनाशनल सप्लाई से योक्रेन को बहुत बड़ी रकम मिलती थी जो अब बंद है और उर्जा सैयंत्रों को भी रूस ने खाक में मिला दिया तो ये समझ पाना मुश्किल होगा कि योक्रेन में क्या बचेगा जैलन्सकी के पास ऐसा क्या होगा जिसे बचाने के लिए बच्ची होई आवाम और बच्ची होई योग्रेन की सेना रूस के खिलाफ लड़ेगी पिछली सर्दियों का डर इस बार भी योक्रेन को डरा रहा है पुतिन के योग्रेन के ब्लैक आउट का प्लान काम्याब हुआ तो कियू के लोगों को शेहर छोड़ कर जाना पड़ेगा कियू में बहुत जल्द ब्लैक आउट होने वाला है कियू के गरीब 20 लाक लोगों के सामने आने वाला है महासंकर्ट रूस के खतरनाक हत्यारों ने कियू के पाउट प्लांट को पिछली सर्दियों में कोई मामूली नुकसान नहीं पहुचाया बलकि वहां का पूरा का पूरा सिस्टम ही चौपट करके रख दिया क्योंकि बिजली गई तो पानी भी जाएगा जीने के लिए जरूरी दो चीजें क्योंके लोगों के पास नहीं होंगी वैसे योक्रेन में सर्दियों के मौसम में आये इस महा संकट से निपटने की तैयारी इस साल भी शुरू हो चुकी है जो एक हजार शेल्टर बनाये गए थे उन्हें दुरुस्त किया जा रहा है कहना है कि इस हमले के बाद योक्रेन के 12 पावर प्लांट काम ही नहीं कर रहे थे सर्दी पूरे युरप पर भारी पड़ती है लेकिन उससे पहले बरसात आती है रूस बरसात के पहले कुछ ठोस करना चाता है जैलन्सकी ने रूस पर एतने ड्रोन हमले किये हैं कि महा युद में जैलन्सकी की बढ़त की तश्वीर दिखने लगती है लेकिन रूस भी पीछे नहीं है ताजा हमले बाजार पर नहीं होते तो अच्छा होता क्योंकि आम आदमी की मौत की जिम्मेदारी तो खुद पुतिन भी नहीं लेगे पुतिन के पास हमले बढ़ाने के अलाबा और कोई विकल्प नहीं है नैकों की ताकतें तमाम गिले शिक्वे के साथ जैलन्सकी के साथ खड़ी है रूस के ये ताजा हमले तब हुए हैं जब अमेरिका ने योक्रेन को एक बिलियन डॉलर की मदद देने का नया एलान किया है जैलन्सकी कि सेना की तैयारियों को देख कर लगता है कि पावर प्लांटों को बचाने के लिए योक्रेन ने नई तरह से प्लानिंग की है लेकिन सवाल तो रूस की उस किंजल मिसाइल का है जो योक्रेन के किसी भी पावर प्लांट में धमाका करने की अच्चूक शक्ती रखती है योक्रेन में बिर्जली गई तो सब कुछ गया अंधेरे में डूबा देश भविश्य की रोशनी में तो देख सकता है लेकिन बन्यादी चीजों की जरूरतों का पूरा ना हो पाना भी मौत से कम वाली इस्थिती नहीं हो सकती